दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। अगर आपका बजट ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास है और आप spine care mattress मार्केट के अंदर ढूंढ रहे हो तो ये वीडियो स्पेशली आपके लिए ही बना है, क्योंकि इस वीडियो में हम देखेंगे टॉप ब्रांड के दो मैट्रेस, यानी कि sleepwell का इंस्पायर मैट्रेस और springwell कंपनी का Primabond Plus मैट्रेस। इस वीडियो के अंदर हम इस दोनों मैट्रेस का फील कैसा है, दोनों मैट्रेस का रेट कितना है, वारंटी क्या है और इसके अंदर कौन-कौन से फोम आते हैं, इस बारे में टोटल डिस्कशन करेंगे तो आपको आइडिया आए कि किस तरीके का मैट्रेस आपको परचेस करना है। फोम और Furnishing की अपडेटेड इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों पहले देखते हैं sleepwell कंपनी का जो इंस्पायर मैट्रेस है वो इस तरीके का मैट्रेस है sleepwell का। इसके अंदर कौन-कौन से फोम आते हैं वो देखते हैं। अगर शुरू शुरू में जो स्टार्टिंग फोम है इसके ऊपर का quilting, quilting के अंदर कंपनी ने 15 एम एम का ये मेमोरी फोम दिया हुआ है इस तरीके का। ये इनिशियल लेवल पे 15 एम एम का है ताकि जब आप मैट्रेस के ऊपर लेटते हो तो आपको इनिशियल ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर हो और आपको इनिशियल कंफर्ट प्रॉपर मिले। इसके नीचे का जो फोम है ये एच आर फोम कंपनी ने यूज़ किया है। यहाँ पे एच आर फोम है वो हाई रेजिलियंस फोम है, जब इसके ऊपर वेट आता है तो ये दबता है, मगर वापस इसका जो रेजिलियंस पावर है वो ज़्यादा होता है नॉर्मल पीयू फोम की कंपैरिजन में। तो इस तरीके का एच आर फोम दिया हुआ है और बेस के अंदर ये बॉन्डेड फोम दिया हुआ है। ये जो बॉन्डेड फोम है इसको ऑर्थो फोम भी कहते हैं, स्पाइन केयर फोम भी कहते हैं, रीबॉन्डेड फोम भी कहते हैं। इसके अलग-अलग नाम है, मगर इसका जो फील है वो फुल्ली हार्ड फील है और मैट्रेस के अंदर हार्ड सरफेस देने के लिए ही बॉन्डेड फोम का यूज होता है। ऑलमोस्ट सभी कंपनियां बॉन्डेड फोम का यूज़ करती ही है, मगर जो इंस्पायर मॉडल है sleepwell का, इसके अंदर बेस में बॉन्डेड फोम दिया है और ऊपर एच आर फोम है और सबसे ऊपर quilting के अंदर 15 एम एम मेमोरी फोम दिया हुआ है। और इस मैट्रेस को आप दोनों साइड, वैसे कंपनी नहीं कहती, मगर आप दोनों साइड यूज़ कर सकते हो, क्योंकि अगर आपको फुल्ली हार्ड सरफेस चाहिए तो आपको खाली इसको फ्लिप करना है। आप इस साइड यूज़ करेंगे तो ये, ये जो सरफेस है वो फुल्ली हार्ड हो जाएगा और इस तरीके से आप इसको फ्लिप करेंगे तो ये वाला जो सरफेस है वो मीडियम सॉफ्ट होगा। इसको spine care mattress इसलिए हम कह रहे हैं ताकि क्योंकि इसका एक ही रीज़न, जब आप मैट्रेस के ऊपर लेटते हो तो बॉडी का जो पार्ट है वो 2 इंच से ज़्यादा सिंक नहीं होगा, क्योंकि बेस के अंदर बॉन्डेड फोम दिया हुआ है। तो ये हो गया sleepwell का इंस्पायर मैट्रेस। अगर इसकी जो स्टैंडर्ड थिकनेस की बात करें तो साढ़े चार इंच की स्टैंडर्ड थिकनेस में ये मार्केट के अंदर अवेलेबल रहता है। साढ़े चार इंच की थिकनेस लेते हैं तो इसका जो टोटल थिकनेस होगा विथ quilting, quilting के साथ इसका जो थिकनेस है वो पूरा 5 इंच का थिकनेस होता है। मैं आपको नाप के दिखाता हूँ कितना, कितने इंच का कितना फोम है। अगर बेस में देखें तो जी अब जो बॉन्डेड फोम है वो ऑलमोस्ट तीन तीन इंच के आसपास है और इसके ऊपर का जो सॉफ्ट फोम है वो ऑलमोस्ट अगर देखें तो डेढ़ इंच के आसपास ऊपर का फोम है। दोस्तों अगर टोटल जो फोम का थिकनेस है वो देखें तो कुल मिला के हो जाएगा इसका साढ़े चार इंच का थिकनेस फोम का। और विथ क्विल्टिंग अगर टोटल थिकनेस देखें तो विथ क्विल्टिंग अगर नापेंगे इसका थिकनेस तो ऑलमोस्ट होगा पाँच इंच के आसपास, फाइव इंच का थिकनेस पूरा आएगा इसके अंदर अगर आप साढ़े चार इंच का मैट्रेस इंस्पायर लेते हो तो। अब देखते हैं springwell कंपनी का प्रीमाबोन प्लस मैट्रेस। दोस्तों ये है springwell कंपनी का प्रीमाबोन प्लस मैट्रेस। इसके अंदर कैसे फोम आते हैं वो पहले देखते हैं। सेम जो फोम का स्ट्रक्चर है वो ऑलमोस्ट सेम है इंस्पायर के सामने। अगर देखें तो बेस में आप देख सकते हो, बेस के अंदर बॉन्डेड फोम दिया हुआ है इस तरीके का, यहाँ पे बेस में बॉन्डेड है। इसके ऊपर यहाँ पे सॉफ्ट फोम दिया हुआ है, एक इंच का सॉफ्ट फोम है इसके ऊपर। और जो क्विल्टिंग है ऊपर वाला, ये जो क्विल्टिंग का कपड़ा है इसके अंदर 15 mm का मेमोरी फोम दिया है। इनिशियली जो ब्लड सर्कुलेशन प्रॉपर तरीके से हो और जब आप मैट्रेस के ऊपर लेटो तो प्रॉपर आपको इनिशियली कंफर्ट भी मिले, इस रीजन से ही कंपनी ने इसके ऊपर 15 mm मेमोरी फोम दिया हुआ है। अब देखते हैं इसका थिकनेस कितना आता है। इसका जो स्टैंडर्ड थिकनेस है वो चार इंच का आता है, पाँच इंच का थिकनेस आता है और छः इंच का थिकनेस आता है। अब इसका फोम नाप के देखते हैं। बेस का जो फोम है वो ऑलमोस्ट तीन इंच का फोम है, बॉन्डेड फोम बेस में दिया हुआ है। और ऊपर का जो सॉफ्ट फोम है वो ऑलमोस्ट एक इंच का सॉफ्ट फोम दिया हुआ है। और क्विल्टिंग के अंदर 15 एम एम मेमोरी फोम दिया हुआ है। अगर टोटल थिकनेस फोम का देखें तो चार इंच का फोम का टोटल थिकनेस हो जाता है, फोम का टोटल चार इंच होगा। अगर विथ क्विल्टिंग अगर नापे तो टोटल इसका थिकनेस फाइव इंच का टोटल थिकनेस हो, हो जाएगा विथ क्विल्टिंग। तो अगर दोनों मैट्रेस की हम कंपैरिजन करते हैं, ये हो गया sleepwell का इंस्पायर मैट्रेस और ये है springwell का प्रीमाबोन प्लस मैट्रेस। तो आप फोम के अंदर देख सकते हो क्या डिफरेंस है। ऑलमोस्ट अगर बेसिकली देखें तो बेस बेस का जो बॉन्डेड फोम है वो दोनों में सेम है। जैसा कि आप देख रहे हो बेस में जो बॉन्डेड फोम है वो इसमें भी बॉन्डेड दिया हुआ है प्रीमाबोन प्लस के अंदर। और ये हो गया sleepwell का इंस्पायर मैट्रेस, इसमें भी बेस में बॉन्डेड है। ऊपर का जो फोम है उसमें डिफरेंस यही है कि इसके अंदर एक इंच का सॉफ्ट फोम है। sleepwell का जो इंस्पायर मैट्रेस है इसके अंदर दो इंच का सॉफ्ट फोम दिया हुआ है, ये डिफरेंस है। प्रीमाबोन प्लस के अंदर अगर आप छः इंच का थिकनेस लेते हो, पाँच इंच का थिकनेस लेते हो तो भी इसका जो बॉन्डेड फोम का साइज है वो बढ़ता रहेगा, मैट्रेस का फील चेंज नहीं होगा। जो भी अगर आप पाँच इंच का लेते हो इसके अंदर तो चार इंच का ये हो जाएगा, एक इंच का सॉफ्ट फोम आ जाएगा। अगर छः इंच का लेते हो तो पाँच इंच का बेस का फोम आ जाएगा और ऊपर का एक इंच का सॉफ्ट फोम आ जाएगा। मगर इंस्पायर मैट्रेस के अंदर दूसरा थिकनेस अवेलेबल ही नहीं है, ओनली साढ़े चार इंच का थिकनेस ही मिलता है। तो ये सेम फोम का स्ट्रक्चर आएगा। अब देखते हैं फील वाइज क्या डिफरेंस होगा। ये हमारे पास यहाँ पे प्रीमाबोन प्लस मैट्रेस का बड़ा सैंपल रखा है, तो पहले वो प्रीमाबोन प्लस देख लेते हैं किस तरीके का उसका फील है। ऑलमोस्ट दोनों के फील में ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा। ये प्रीमाबोन प्लस का सॉफ्ट साइड है, इनिशियली जब हम मैट्रेस के ऊपर लेटते हैं तो डायरेक्टली थोड़ा मेमोरी फोम का डायरेक्टली फील आता है। इसका जो पूरा फील है वो थोड़ा हार्ड हार्डनेस के ऊपर है, तो बैक में और अपर बैक में प्रॉपर सपोर्ट भी मिले, मिलता है। अगर आप साइड स्लीपर है तो भी ये आपको सपोर्ट तो करेगा ही। आमतौर पे साइड स्लीपर के लिए थोड़ा सॉफ्टनेस वाला मैट्रेस ज़्यादा अच्छा रहता है, मगर इसके अंदर इतना हार्डनेस नहीं है कि साइड स्लीपर को अनकंफर्टेबल फील हो, कंफर्टेबल ही फील होगा इसके अंदर। इसका दूसरा बेनिफिट ये है कि इन फ्यूचर अगर आप, अगर आपको specially spine care mattress use करना है, जो हार्ड सरफेस वाले मार्केट में बिकते हैं या हार्ड सरफेस वाले जो डॉक्टर रिकमेंड करते हैं, अपर बैक या लोअर बैक, आमतौर पे लोअर बैक का जिसको प्रॉब्लम होता है उसको ज़्यादा रिकमेंड करते हैं हार्ड। तो आपको खाली इतना ही करना है, इस मैट्रेस को फ्लिप कर देना है इस तरीके से। जब आप फ्लिप करें, जब आप फ्लिप करोगे इस मैट्रेस को तो इसका जो पूरा फील है वो फुल्ली हार्ड हो जाएगा, इसका पूरा फील, जैसे कि आप देख रहे हो। अगर इसके ऊपर लेटते हैं तो जो अपर बैक है, लोअर बैक है, आमतौर पे लोअर बैक में ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, वो आराम से इस मैट्रेस के ऊपर आप इस तरीके से लेट के आराम से विदाउट एनी सपोर्ट आप इस तरीके से बैठ सकते हो। वही मैट्रेस स्पाइन के लिए बेटर है, जिस मैट्रेस के अंदर आप इस तरीके से लेट के वापस विदाउट एनी सपोर्ट आप इस तरीके से आराम से खड़े हो सके, वही स्पाइन के लिए बेटर रहेगा। तो ये मैट्रेस देखे तो स्पाइन के लिए बेटर मैट्रेस है। अब देखते हैं sleepwell का जो इंस्पायर मैट्रेस आपको दिखाया था उसका और इसके फील में क्या डिफरेंस आएगा। ऑलमोस्ट जो हार्ड वाला सरफेस है, ये वाला जो बॉन्डेड फोम वाला, वो ऑलमोस्ट दोनों का सेम है, मगर दूसरा डिफरेंस ये होगा जब आप इस साइड यूज करेंगे तो sleepwell का inspire mattress compare to Primabond plus mattress है उसकी कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा सॉफ्ट होगा। जैसा कि आप देख रहे हो ये थोड़ा ज़्यादा सॉफ्ट है इसकी कंपैरिजन के अंदर। अगर इसको हम दबाते हैं तो इतना ज़्यादा सॉफ्ट नहीं है कंपेयर टू this mattress. तो दोनों मैट्रेस अगर फील वाइज देखें, स्पाइन के सपोर्ट वाइज देखें तो दोनों मैट्रेस बेस्ट है। दोनों के अंदर क्वालिटी फोम ही कंपनी ने यूज़ किया है। अगर टेक्नोलॉजी की बात करें तो sleepwell इंस्पायर मैट्रेस के अंदर नीम फ्रेश टेक्नोलॉजी यूज़ करती है और springwell है वो एंटी बैक्टीरियल टेक्नोलॉजी इसके अंदर यूज़ करती है। दोनों टेक्नोलॉजी का एक ही मत, एक ही मतलब होता है कि मैट्रेस के अंदर इन फ्यूचर फंगस, बैक्टीरिया या डस्ट माइट्स वगैरह ना जनरेट हो, हेल्थ और हाइजीन वाइज सेफ हो। तो ये दोनों मैट्रेस हेल्थ और हाइजीन वाइज सेफ है। अब देखते हैं इसकी वारंटी कितनी है। दोनों मैट्रेस की वारंटी भी सेम है। दोनों के अंदर कंपनी पाँच साल की वारंटी देती है, एक साल तक पीस टू पीस रिप्लेस होता है और बाकी के जो साल है उसके अंदर pro rata base company count करके रिप्लेस करती है। दोस्तों अब दोनों की रेट की कंपैरिजन करते हैं, रेट क्या है वो देखते हैं। दोनों की अगर एमआरपी देखें तो sleepwell का जो इंस्पायर मैट्रेस है साढ़े चार इंच की जो थिकनेस में आता है, अगर उसका छः बाई छः बाई फाइव फीट का मैट्रेस अगर लेते हैं तो इसका M R P twenty thousand five hundred rupees के आसपास है। और सामने अगर देखें springwell का प्रीमाबोन प्लस मैट्रेस, ये वाला जो springwell का प्रीमाबोन प्लस मैट्रेस है उसका जो स्टैंडर्ड थिकनेस है चार इंच का है, पाँच इंच का है और छः इंच का स्टैंडर्ड थिकनेस आता है, तीनों थिकनेस में अवेलेबल रहता है। तो अगर इसका बेसिक फोर इंच का थिकनेस वाइज अगर रेट देखें छः बाई फाइव फीट का, तो इसका टोटल एमआरपी होगा ऑलमोस्ट सेवनटीन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास एमआरपी है इसका। तो ऑलमोस्ट देखें तो दोनों के अंदर रेट में थोड़ा डिफरेंस है, मगर फील वाइज देखें तो अगर स्पाइन और बैक सपोर्ट के लिए आप मैट्रेस परचेज कर रहे हो, मैट्रेस देख रहे हो, तो ये दोनों मैट्रेस मैं आपको रेकमेंड करता हूं। जिसको भी स्पाइन रिलेटेड प्रॉब्लम है, आप पेरेंट्स रूम के अंदर अगर स्पाइन रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है तो भी इन दोनों मैट्रेस में से कोई भी mattress as per your budget wise आप सिलेक्ट कर सकते हो। अगर क्वालिटी वाइज, फोम की क्वालिटी वाइज, टेक्नोलॉजी वाइज देखें तो दोनों कंपनी ऑलमोस्ट इंडिया की टॉप कंपनी है जो अच्छे अच्छे साइंटिफिक एनालिसिस करके अपना मैट्रेस बनाती है। तो दोस्तों आप पेरेंट्स रूम के अंदर दोनों मैट्रेस में से कोई भी मैट्रेस यूज़ कर सकते हो। अगर आपका वेट, अगर आप यंग है फिर भी अगर आपका वेट ऑलमोस्ट सेवेंटी के जी या उससे ज़्यादा है, एटी, नाइन्टी या हंड्रेड के जी है, तो आपके लिए ये मैट्रेस मैं आपको रेकमेंड करता हूँ, क्योंकि आपको हार्ड बेस की रिक्वायरमेंट पड़ेगी जो दोनों मैट्रेस के अंदर दिया हुआ है। हार्ड बेस स्पाइन के लिए सपोर्टिव रहता है, तो आपके लिए भी ये मैट्रेस मैं रेकमेंड करता हूँ, आप यूज़ कर सकते हो। In future spine related problem generate ना हो उसके लिए। अगर आपको स्पाइन रिलेटेड प्रॉब्लम है तो फिर ये मैट्रेस तो आपके लिए बेस्ट ही रहेंगे, मगर अगर नहीं है प्रॉब्लम और वेट ज़्यादा है तो भी आप इस मैट्रेस को यूज़ कर सकते हो। दोस्तों अगर आपको इन दोनों मैट्रेस के बारे में कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें पूछ सकते हो, हम आपको उसका प्रॉपर रिप्लाई देंगे।